हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये world geography NCERT का डिस्कशन है और हम लोग प्रादेशिक भूगोल भाग पांच के तहत एशिया महाद्वीप के बारे में DISCUSS करें। एशिया महाद्वीप अध्याय वन। तो आज का जो सेशन है एशिया महाद्वीप में सबसे पहले जापान के बारे में DISCUSS करेंगे। तो डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो देखिए, जापान प्रशांत महासागर में एशिया के पूर्वी तट पर स्थित है। प्रशांत महासागर में एशिया के पूर्वी तट पर स्थित है जापान। जापानी भाषा में इसे निप्पन कहते हैं और इसका अर्थ होता है सूर्योदय का देश। जापान को सूर्योदय का देश कहा जाता है। कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है। जापान द्वीप समूह के द्वीप जो है धनुषाकार रूप में विस्तृत हैं। यह एक चाप के भांति प्रशांत प्रशांत महासागर की ओर उत्तल और चीन तथा कोरिया की ओर अवतल रूप में स्थित है। जापान की राजधानी टोक्यो है। इसका क्षेत्रफल लगभग तीन लाख सतहत्तर हजार नौ सौ सत्ताईस वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या, जापान की जो पॉपुलेशन है बारह दशमलव सात करोड़ है और जापान की जो लैंग्वेज है वो है जापानी। जापान के प्रमुख द्वीप जो हैं जिनका क्षेत्रफल लगभग में दिया गया, याद रखिएगा, जैसे होन्सु, इसका क्षेत्रफल दो लाख इकतीस हजार एक सौ बत्तीस वर्ग किलोमीटर। देखिए, होन्सु, होक्काइडो, क्यूशु और शिकोकू, ये जो चारों द्वीप हैं जापान के काफी महत्वपूर्ण हैं, इसको ध्यान में रखिएगा। जापान एक द्वीपीय देश है जो एशिया महाद्वीप में मुख्य स्थल से लगभग एक सौ पचासी किलोमीटर दूर स्थित है। सुशिमा जल संयोजी के द्वारा यह कोरिया से अलग होता है। इसके अंतर्गत चार मुख्य द्वीप होक्काइडो, होन्सु, शिकोकू और क्यूशु याद रखिएगा, तथा 3900 छोटे द्वीप अर्धचंद्राकार आकृति में लगभग एक हजार एक सौ तिरपन किलोमीटर लंबाई में विस्तृत हैं, फैले हुए हैं। चारों मुख्य द्वीप 31 डिग्री से 45 डिग्री उत्तरी अक्षांश तथा 130 डिग्री से 145 डिग्री पूर्वी देशांतरों के बीच स्थित है। याद रखिएगा, जापान के जो मैप हैं एक बार इसको ऑब्जर्व करके आगे बढ़िएगा। जापान जिसका अर्थ सूर्योदय का देश होता है, निप्पन होता है। चार प्रमुख द्वीपों के जो जापान के चार प्रमुख जो द्वीप हैं इनका जो क्रम है उत्तर से दक्षिण की ओर आप याद रखिएगा, होक्काइडो, होन्सु, शिकोकू, क्यूशु। ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान में रखना है। और ये जो तीन फैक्ट दिए गए यहाँ पे, तीनों फैक्टों से काफी बार प्रश्न पूछा जा चुका है। तो जापान को सूर्योदय का देश कहते हैं। चार प्रमुख जो द्वीप हैं उत्तर से दक्षिण की ओर, इनका क्रम याद रखिएगा, होक्काइडो, होन्सु, शिकोकू, क्यूशु है। चार प्रमुख द्वीपों का जो आकार है आ, क्रम के अनुसार अगर आप ध्यान में रखिएगा तो होन्सु, होक्काइडो, क्यूशु और शिकोकू है, तो याद रखिएगा।
इसके बाद इधर जो है जापान सागर है, पूर्वी सागर, और ये प्रशांत महासागर है, ये जापान का डेट्राइट है, कौन? नगोया, ठीक है, नगोया शहर है। यूरेनियम जो बम है लिटिल बॉय 6 अगस्त 1945 को जो है कहां पर पटका गया था? तो हिरोशिमा पर। और इसके बाद जो नागासाकी है इसको भी याद रखिएगा, नागासाकी पर प्लूटोनियम बम यानी फैटमैन 9 अगस्त 1945 को जो है गिराया गया था। तो कब, कौन सा बम कब और कहां गिराया गया था, दोनों फैक्ट याद रखिएगा, हिरोशिमा के बारे में भी और नागासाकी के बारे में भी। जापान का जो मैनचेस्टर है यानी सूती वस्त्र उद्योग जहां काफी फला फूला, वह है ओसाका। क्योटो जो है छोटे कारखानों का नगर है और जो फ्यूजियामा पर्वत है ये जागृत ज्वालामुखी है, इसको भी ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगर बात करें तो होन्सु द्वीप जापान का सबसे बड़ा द्वीप है। होन्सु द्वीप जापान का बड़ा द्वीप है। इस द्वीप के मध्य भाग में याद रखिएगा फोसा मैग्ना भ्रंश घाटी स्थित है, जिसमें से अनेक ज्वालामुखी भी, मतलब कि इसमें अनेक ज्वालामुखी स्थित हैं। इसी द्वीप पर जापान का सबसे बड़ा मैदान क्वांटो, जागृत ज्वालामुखी फ्यूजियामा और देश की राजधानी टोक्यो अवस्थित है। देश की लगभग 80% जनसंख्या होन्सु द्वीप पर ही निवास करती है। भौतिक लक्षण के बारे में अगर बात करें तो जापान का 73% क्षेत्र पर्वतीय है जो रीढ़ के हड्डियों के भांति विस्तृत है। 27% क्षेत्र मैदान है, यहाँ का जो 27% एरिया है मैदानी है। भूवैज्ञानिक संरचना के दृष्टि से जापान एक दुर्बल क्षेत्र है जहां ज्वालामुखी और भूकंपों की अधिकता है। काफी ज्वालामुखी और भूकंप आते रहते हैं। यहाँ प्रतिवर्ष 500 से 1000 जो है भूकंप आते हैं। इसीलिए जापान को भूकंपों का देश कहा जाता है। जापान के अधिकांश पर्वत ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित हैं, जिनमें से सबसे अधिक प्रसिद्ध टोक्यो के निकट स्थित फ्यूजियामा एक शांत ज्वालामुखी है। इसके बाद अगर बात करें तो देखिए जापान ज्वालामुखियों और भूकंपों के कारण एक अस्थिर धरातल वाला देश है। जापान को ज्वालामुखियों की धरती जो है कहा जाता है, अर्थ ऑफ वोल्केनोज कहा जाता है। ज्वालामुखी के कारण यहाँ गर्म जल के स्रोत भी मिलते हैं। जापान में एक सौ बानवे ज्वालामुखी स्थित है, जिनमें से बावन सक्रिय ज्वालामुखी हैं, एक्टिव वोल्केनोज हैं। होन्सु द्वीप पर माउंट असामा तथा क्यूशु द्वीप पर माउंट असो उच्चतम ज्वालामुखी स्थित हैं। पूर्वी पर्वत श्रेणी एक आ, मतलब कि ज्वालामुखी श्रेणी है। फ्यूजियामा, फिनोकू आदि ज्वालामुखी इसी श्रेणी में स्थित हैं। जापान के अधिकांश मैदान संकीर्ण समुद्र तटीय पेटी के रूप में विस्तृत है, जो आकार में बहुत छोटे हैं। आ, कुछ मैदान आंतरिक बेसिनों के रूप में है।
इसके बाद जापान में स्थित सात प्रमुख जो मैदान हैं, जैसे कांटो का मैदान, इसकी स्थिति कहाँ पर है? तो टोक्यो के समीप। इशिकारी मैदान दक्षिण पश्चिमी होक्काइडो में है। इचिगो मैदान होन्शु के मध्यवर्ती पश्चिमी तट और शिनानो नदी के मुहाने पर। नोबी मैदान नगोया के समीप। सेंटाओ मैदान आंतरिक सागर के पूर्वी तट पर ओसाका के समीप और किताकामी मैदान सेंडाई के उत्तर में उत्तरी होन्शु के प्रशांत तट पर और सुकुशी मैदान पश्चिमी क्यूशु में कुरुमे के चारों ओर जो है इसकी अवस्थिति है। जापान के पश्चिमी श्रेणी के दो भाग हैं, अकेशी पर्वत श्रेणी और इसकी सर्वोच्च शिखर काइगाने है जिसकी ऊंचाई 3605 मीटर है। इसके बाद आइनो और कुमागा अन्य प्रमुख शिखर हैं। दूसरा है हिंदा पर्वत श्रेणी। देखिए, हिदा पर्वत श्रेणी जो है, इस पर्वत श्रेणी को जापानी आल्प्स के नाम से भी जाना जाता है। इसकी यारिगा शिखर जापान का मैटरहॉर्न कहलाती है। ऑनटेक, नारिकुरा, चाकुशी अन्य जो है शिखर हैं। हिदा श्रेणी के पश्चिम में हिदा पठार स्थित है, जो क्रमशः बीवा बेसिन के ओर संकरा होता गया है। बीवा बेसिन की ओर ये काफी जो है नैरो होता गया है। जापान की जो जलवायु है इसके बारे में अगर बात करें तो जलवायु जो जापान की जलवायु है इस पर महाद्वीपीय स्थिति, पर्वतीय धरातल, गर्म समुद्री धारा और मानसूनों का काफी प्रभाव पड़ता है। यह शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है। जापान की क्यूरोसियो गर्म तथा क्यूराइल या ओसायो ठंडी जलधाराओं का भी जापान की जलवायु पर गहरा प्रभाव पड़ता है। देश के उत्तरी द्वीप होक्काइडो में स्थित सोपोरो का जनवरी और जुलाई का जो तापमान होता है माइनस छह डिग्री सेंटीग्रेड तथा उन्नीस डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है, याद रखिएगा। अगर बात करें तो देखिए, जबकि अगर बात करें तो देश के दक्षिण में स्थित नागासाकी का जनवरी और जुलाई का जो तापमान है 6 डिग्री सेंटीग्रेड और 26 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच रहता है। प्रशांत महासागर के तटीय भागों में जून जुलाई में वर्षा होती है, जबकि देश के उत्तर पश्चिमी तट पर शीत ऋतु के मानसून में जो है या मानसून से वर्षा होती है। जापान के अधिकतर भागों में औसत वार्षिक वर्षा 130 सेंटीमीटर तक होती है, जबकि पर्वतीय प्रदेश में औसत वार्षिक वर्षा 250 सेंटीमीटर तक होती है। जापान के आंतरिक भाग अपेक्षाकृत शुष्क हैं। बसंत के अंत या ग्रीष्म काल के प्रारंभ में अगर बात करें, यानी बसंत के शुरुआत और अंतिम के समय में अगर बात करें तो ध्रुवीय सागरीय वायु राशियों से मध्य तथा दक्षिणी जापान में भारी वर्षा होती है, जिसे बाई यू या प्लम वर्षा कहते हैं। सितंबर के महीने में जापान के दक्षिणी तट पर भयंकर उष्णकटिबंधीय तूफान आते हैं, जिन्हें टाइफून कहा जाता है। टाइफून इसके बाद जापान के जो मिट्टी है इसके बारे में अगर बात करें तो जापान के लगभग 17 परसेंट क्षेत्र पर आ, मैदान और घाटियों को लेकर, मैदान और घाटियों को सम्मिलित करते हुए अगर बात करें तो 17 परसेंट क्षेत्र पर जलोढ़ या कांप मिट्टी पाई जाती है और देश के छाछठ परसेंट क्षेत्र पर लिथोसोल मिट्टी का विस्तार है। निचले पर्वतीय ढालों पर अगर बात करें तो प्लेनोसोलिक मिट्टी पाई जाती है जिसके ऊपर चिक्का मिट्टी का विस्तार है। देश के 9 परसेंट क्षेत्र पर एंडो मिट्टी विस्तृत है जो ज्वालामुखी राख से निर्मित हुआ है। यह अगर बात करें तो यह भूरी और काले रंग की अनुपजाऊ मिट्टी है जो मध्यवर्ती घाटी में पाई जाती है। पर्वतीय ढालों पर वन और घास के मैदानों में पॉडजोल मिट्टी पाई जाती है। यह मिट्टी देश के कुल क्षेत्रफल के सात परसेंट क्षेत्र पर विस्तृत है। इसके बाद प्राकृतिक वनस्पति के बारे में अगर बात करें तो जापान के अड़सठ परसेंट क्षेत्रों पर वनों का विस्तार है। 68 परसेंट भाग पर वनों का विस्तार है, वन फैले हुए हैं। इनमें शकुंधारी वनों की प्रधानता है। सामान्यतः यहाँ तीन प्रकार के वन पाए जाते हैं, शकुंधारी वन, उपोष्ण सदापर्णी वन और मिश्रित वन। शकुंधारी वनों के अंतर्गत उत्तर पूर्वी होक्काइडो और होन्सु के मध्यवर्ती उच्च भागों में फर, स्प्रूस, पाइन, लार्च आदि प्रमुख किस्में हैं। इनसे लुगदी व कागज बनाया जाता है। इन आ, मतलब कि वनों के जो पेड़ हैं, फर, स्प्रूस, पाइन, लार्च आदि जो हैं, इन किस्मों से आ, कागज के लिए लुगदी बनाया जाता है, कागज तैयार किया जाता है। उपोष्ण सदापर्णी वनों के अंतर्गत अगर बात करें तो दक्षिणी होन्सु, शिकोकू और क्यूशु द्वीपों में सदापर्णी और चौड़ी पत्ती के पर्णपाती जो है वन उगते हैं, जिनमें बांस, कपूर, ओक, बर्च, मैपल और मैग्नोलिया आदि प्रमुख किस्में हैं। मिश्रित वन पश्चिमी होक्काइडो और उत्तरी होन्सु में उगते हैं, जिनमें ओक, मेपल और क्याकी जैसे प्रमुख पर्णपाती वृक्ष शामिल हैं। कृषि के संदर्भ में अगर बात करें तो जापान के केवल 16 परसेंट क्षेत्र पर जो है एक वर्ष में दो से तीन फसलें उगाई जाती हैं, परंतु होन्सु और होक्काइडो में अत्यधिक ठंड के कारण एक वर्ष में एक ही फसल उगाया जाता है। चावल, जौ, गेहूं, जई, राई, ज्वार, बाजरा, शकरकंद, आलू और सोयाबीन प्रमुख खाद्य फसलें हैं। चाय, तंबाकू, अलसी, सहतूत यहाँ की वाणिज्यिक फसलें हैं। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। यहाँ 43 परसेंट कृषिगत भूमि चावल के अंतर्गत आती है। 43 परसेंट क्षेत्र पर कृषि के लिए जो है चावल की खेती होती है। और सिताउची मैदान एवं सुकोकू, सिताउची और सिकोकू जो तटीय मैदान है, यहाँ पे चावल की खेती जो है अधिक की जाती है। संपूर्ण जापान में शीतकालीन गेहूं उगाया जाता है। आंतरिक सागर तटीय भाग और क्वांटो मैदान तथा पश्चिमी क्यूशु प्रमुख गेहूं उत्पादक एरियाज हैं। जापान विश्व के मत्स्य उत्पादन करने वाले प्रमुख देशों में से एक है। जापान का विश्व के कुल मत्स्य उत्पादन में 15% का योगदान है। खनिज और ऊर्जा संसाधन के बारे में अगर बात करें तो जापान में लोहा, सीसा, जस्ता, क्रोमाइट, मोलिब्डेनम, तांबा, मैंगनीज, टंगस्टन, सोना, चांदी आदि जो है अल्प मात्रा में प्राप्त होता है। ज्वालामुखी क्रियाओं के कारण यहाँ गंधक पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। जापान का मुख्य खनिज संसाधन कोयला है, परंतु यह अत्यंत निम्न श्रेणी का है। देश का 60% कोयला भंडार क्यूशू द्वीप पर और कुल उत्पादन का 40% कोयला यहीं से जो है प्राप्त होता है। देखिए, होक्काइडो द्वीप के इशिकारी जो बेसिन है, होक्काइडो द्वीप के इशिकारी बेसिन, यहाँ से जापान के कुल कोयला उत्पादन का 30% भाग जो है उत्पन्न होता है। उद्योग के बारे में अगर बात करें तो जापान में उद्योगों के लिए आधारभूत खनिजों का अभाव है, ठीक है। खनिज तेल, लौह अयस्क, कोकिंग कोयला और अलौह धातु अयस्क जैसे तांबा, निकेल और बॉक्साइट को अन्य देशों से आयात करना पड़ता है। हाल के वर्षों में अगर बात करें तो मशीनरी उद्योग ने जापान के आर्थिक विकास में काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। जापान के मशीनरी उद्योग के अंतर्गत विद्युत मशीनरी और इलेक्ट्रॉनिक्स सम्मिलित हैं। जापान का सबसे बड़ा व्यापारिक सहयोगी संयुक्त राष्ट्र अमेरिका है। जनसंख्या के संदर्भ में अगर बात करें तो जनसंख्या के दृष्टि से विश्व में जापान का ग्यारहवां स्थान है। ग्यारहवें स्थान पे आता है जापान जनसंख्या के दृष्टि से, जो विश्व के सर्वाधिक सघन जनसंख्या वाले देशों में से एक है। जापान विश्व के सबसे अधिक नगरीकृत देशों में से एक है, जिसकी लगभग तीन चौथाई जनसंख्या नगरीय क्षेत्रों में रहती है। कुल नगरीय जनसंख्या का लगभग 60% टोक्यो यानी जो जापान की राजधानी टोक्यो है, यहाँ पर योकोहामा, ओसाका, नागोया और किताक्यूशू जैसे प्रमुख महानगरों में केंद्रित है। 60% जो जनसंख्या है इन्हीं जगहों पर ज्यादातर निवास करती हैं। इसके बाद नेक्स्ट है सऊदी अरब। सऊदी अरब के बारे में अगर बात करें तो सऊदी अरब एक महत्वपूर्ण राजतंत्रात्मक देश है जिसका कोई औपचारिक संविधान तथा संसद यानी पार्लियामेंट नहीं है। क्षेत्रफल के दृष्टि से अगर बात करें तो यह दक्षिण पश्चिम एशिया का सबसे बड़ा देश है सऊदी अरब, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगर बात करें तो जिस सऊदी अरब का जो क्षेत्रफल है लगभग कितना है तो इक्कीस लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर है। यह अरब प्रायद्वीप के लगभग 80% क्षेत्रफल पर विस्तृत है। इसकी सीमा पर Kuwait, Bahrain, Qatar, संयुक्त अरब अमीरात, Oman और Yemen स्थित हैं। इसकी राजधानी रियाद है। इसका आंतरिक भाग पठारी है और पश्चिमी सीमा पर लाल सागर तट के सहारे पर्वत श्रेणियां स्थित हैं, जहां पठारों की औसत ऊंचाई 600 से 1200 मीटर है। पठार के मध्य अनेक चोटियां और घाटियां हैं।
सऊदी अरब के दक्षिणी भाग में विश्व का सबसे बड़ा रेतीला मरुस्थल है, जिसे रब अल खाली या अगर बात करें तो इम्पेटी क्वार्टर कहते हैं, जबकि उत्तरी भाग में अन नाफूद मरुस्थल स्थित है। तो अन नाफूद मरुस्थल इसके उत्तरी भाग में स्थित है। भू आकृतिक आधार पर सऊदी अरब को चार भागों में विभाजित किया जा सकता है। पश्चिमी तटीय मैदान में, इसके बाद पर्वतीय मैदान, मध्य पठार, पूर्वी तटीय मैदान और दक्षिण का मरुस्थल। यह है भू आकृतिक विभाजन सऊदी अरब का। पश्चिमी तटीय मैदान के बारे में अगर बात करें तो लाल सागर के तट पर उत्तर से दक्षिण दिशा में 1450 किलोमीटर की लंबाई में इसका विस्तार है। तटीय मैदान के पूरब में उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर पर्वतीय प्रदेश का विस्तार है। इसकी सर्वोच्च चोटी सौदा है, जिसकी ऊंचाई 3133 मीटर है। सऊदी अरब का मध्य पठार इसके उत्तर में अन नाफूद मरुस्थल विस्तृत है, फैला हुआ है, जिसकी रेत का रंग लाल है। फारस के खाड़ी के समीप उत्तर में Kuwait से दक्षिण में संयुक्त अरब अमीरात के मध्य विस्तृत तटीय मैदान को पूर्वी तटीय मैदान के नाम से जाना जाता है। देश में पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के अधिकांश भंडार इसी प्रदेश में स्थित हैं। इस देश की जलवायु उष्ण मरुस्थलीय है। देश की ग्रीष्मकालीन राजधानी रियाद का तापमान उनचास डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है पहुंच जाता है। शीत ऋतु में तापमान जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे पहुंच जाता है। याद रखिएगा, सऊदी अरब प्रायद्वीप के उत्तरी भाग में कुछ वर्षा शीतकालीन चक्रवातों से होती है, फिर भी यहाँ का जो वार्षिक वर्षा का जो औसत है वो 25 सेंटीमीटर से कम ही रहता है। सऊदी अरब में बद्दू आदिम जनजाति चलवासी पशुचारण के लिए प्रसिद्ध है, जो भेड़, बकरी, ऊंट और खच्चर पालते हैं तथा चारों की खोज में ये निरंतर एक जगह से दूसरे जगह घूमते रहते हैं। कृषि का विकास तटवर्ती वादियों में यानी तटवर्ती घाटियों में जल स्रोतों के निकट मिलता है। गेहूं, ज्वार, बाजरा, जौ, मक्का, राई यहाँ प्रमुख खाद्यान्न है। यहाँ पर खजूर के बाग सर्वत्र मिलते हैं। शीतकालीन वर्षा के क्षेत्रों में अंगूर, नींबू आदि जो है उगाए जाते हैं। इसके बाद देखिए ये मैप है सऊदी अरब का, जो प्राकृतिक मैप है, आप देख सकते हैं किस तरह से जो देश है फैले हुए हैं इसके आसपास, जैसे ये Jordan, Iraq, Kuwait, Bahrain, Qatar, संयुक्त अरब अमीरात, ये अन नाफूद मरुस्थल है, ये मदीना है, ये जबल और या जबल और खात है, ये जेदा है, ये जबल और करा है, ये रियाद है। यहाँ पे यहाँ पे रूब अल खाली मरुस्थल है। देखिए पेट्रोलियम सऊदी अरब का प्रमुख खनिज संसाधन है। पेट्रोलियम यहाँ का प्रमुख खनिज संसाधन है और ये देश की अर्थव्यवस्था में काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यहाँ तेल की खोज 1938 में की गई थी। खनिज तेल के निर्यात में सऊदी अरब विश्व में दूसरा स्थान है, जबकि भंडार और उत्पादन में वेनेजुएला के बाद इसका दूसरा स्थान है। सऊदी अरब के मुख्य तेल के क्षेत्र निम्न चार हैं। कौन कौन से क्षेत्र हैं? तो देहरान है, दमम है, अबकेक है, ग्वार और कातिफ। तो देहरान, दमम, अबकेक, ग्वार तथा कातिफ है। तेल को साफ करने का मुख्य कारखाना रास तनुरा में है। इन कारखानों से संशोधित तेल को पाइपलाइन के द्वारा लेबनान के सीडोन बंदरगाह एवं लाल सागर तट पर स्थित यम्बू बंदरगाह को भेजा जाता है। पेट्रोलियम खनिज के आधार पर यहाँ उर्वरक एवं पेट्रो रसायन उद्योग विकसित हो गए हैं। सऊदी अरब के अधिकतर औद्योगिक केंद्र देश के पूर्वी भाग फारस के खाड़ी के तटीय प्रदेश में स्थापित है। औद्योगिक केंद्रों में जुबैल, दहरान और दमाम मुख्य हैं। रियाद, मक्का, मदीना, जेदा और आभा में भी कुछ कारखाने स्थापित किए गए हैं। सऊदी अरब की अधिकतर जनसंख्या सुन्नी मुस्लिम धर्मानुयायी हैं, जो अधिकांशतः वहाबी संप्रदाय के हैं और शेष जनसंख्या शिया संप्रदाय की है। मक्का सबसे प्रसिद्ध नगर है। यह समस्त इस्लामी विश्व का एक पवित्र नगर है। मदीना एक अन्य पवित्र नगर है। जेदा मक्का से चौसठ किलोमीटर दूर लाल सागर तट पर स्थित एक प्रमुख बंदरगाह है, जो मक्का में आने वाले हज यात्रियों के लिए प्रवेश द्वार है। इसके बाद अगर बात करें तो जेदा पश्चिम एशिया का सबसे बड़ा बंदरगाह और हवाई अड्डा है, जिसे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है, याद रखिएगा। इसके बाद अगर बात करें तो नेक्स्ट है संयुक्त अरब अमीरात। देखिए यूनाइटेड अरब अमीरात जो है फारस के खाड़ी के तट पर स्थित संयुक्त अरब अमीरात को ट्यूसियल राज के नाम से जो है जाना जाता है। ट्यूसियल के नाम से इसे अंग्रेजों ने स्थापित किया था। इसके अंतर्गत सात अमीरातों Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Umm Al Quwain, Ajman, Fujairah और रास अल खेमा इसको शामिल किया गया है। तो याद रखिएगा टुसियल राज के नाम से अंग्रेजों ने स्थापित किया था। इसके अंतर्गत सात अमीरातों को जो है शामिल किया गया है। कौन कौन से तो आपको मालूम है। 1971 में प्रथम छह रियासतों को मिलाकर एक संघ का निर्माण करके संयुक्त अरब अमीरात का जो है आ, मतलब कि नाम दिया गया। 1972 में रास अल खेमा को इस रियासत में शामिल किया गया। इसका कुल क्षेत्रफल लगभग तिरासी हजार छह सौ पचास वर्ग किलोमीटर है। मरुस्थलीय भूमि तथा जल का अभाव होने के कारण यह प्रदेश सदियों तक जो है अनाकर्षक रहा है, यानी आकर्षक का देश नहीं, आ, मतलब केंद्र नहीं रहा है। किंतु पेट्रोलियम के प्राप्ति ने इसे आकर्षक और समृद्ध बना दिया। अबू धाबी, शारजाह और दुबई प्रमुख तेल उत्पादक राज्य हैं। संयुक्त अरब अमीरात की जलवायु गर्म शुष्क है, हॉट एंड ड्राई है। अबू धाबी में जनवरी और जुलाई का जो औसत तापमान होता है 18 डिग्री से 35 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच रहता है। औसत वार्षिक वर्षा 10 सेंटीमीटर से भी कम होती है। इस संघ के कुल क्षेत्रफल का मात्र 2% ही कृषि के अंतर्गत आते हैं, जहां खजूर, फल और कुछ खाद्यान्न उगाए जाते हैं। संघ की राजधानी अबू धाबी है, जो सभी राज्यों में विशालतम है। दुबई प्रमुख बंदरगाह है और यह मध्य पूर्व का वाणिज्यिक केंद्र है, जो एक प्रमुख विनिर्माण केंद्र बनता जा रहा है। यहाँ खेल, मनोरंजन, सांस्कृतिक गतिविधियां आदि भी विकसित हो रहे हैं। Yemen के बारे में अगर बात करें, नेक्स्ट देश जो है, नेक्स्ट कंट्री Yemen है। तो Yemen जो है अरब प्रायद्वीप के दक्षिण पश्चिमी भाग में स्थित एक देश है जो अफ्रीका के जिबूती से बाब अल मंदेब जल संधि के द्वारा अलग होता है। किस संधि के द्वारा? तो बाब अल मंदेब जल संधि के द्वारा। Yemen के उत्तर में सऊदी अरब, पूरब में Oman, पश्चिम में लाल सागर और दक्षिण में अरब सागर स्थित है। देखिए, उत्तरी Yemen और दक्षिणी Yemen क्रमशः उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ सड़सठ में स्वतंत्र हुआ था, लेकिन 1990 में इन दोनों का विलय Yemen गणतंत्र के रूप में हुआ। Yemen एक पर्वतीय प्रदेश है। इस देश की सबसे ऊंची पर्वत चोटी का नाम जबल अन नबी सुएब है। यहाँ की जलवायु गर्म शुष्क से गर्म आर्द्र है, और जिस पर जो है इन पर्वतों का प्रभाव याद रखिएगा, इन पर्वतों का प्रभाव जो है पड़ता है। देश के दक्षिणी और पूर्वी भाग में रब अल खाली मरुस्थल विस्तृत है। अरब प्रायद्वीप में सबसे अधिक वर्षा Yemen में होती है। देश के उत्तरी भाग के कुछ स्थानों पर 90 सेंटीमीटर वर्षा होती है। यहाँ तटीय मैदान संकरा है, जहाँ छोटी छोटी नदियों ने घाटियों का निर्माण किया है। यहाँ बन्ना और हसन घाटियां सर्वाधिक उपजाऊ हैं। देश का केवल दो प्रतिशत भाग ही कृषि योग्य है। यहाँ अधिकांश जनसंख्या कृषि और पशुपालन करती है। गेहूं, जौ, बाजरा, ज्वार, कहवा, कपास प्रमुख फसलें हैं। पर्वतीय ढालों पर दिन में देर तक जो है कोहरा छाए रहने के कारण सूर्य की तेज किरणों से कहवे की फसल सुरक्षित रहती है। यहाँ का मोका कहवा विश्व प्रसिद्ध है। साथ ही मत्स्य उत्पादन भी यहाँ पे प्रचलित है। यहाँ पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस की मुख्य खनिज है। 1980 से यहाँ पेट्रोलियम उत्पादन जो है आरंभ हुआ। Yemen के लोग अरबी मूल के हैं, जिनकी भाषा अरबी है। उत्तरी Yemen में बहुत से लोग जैदी हैं जो शिया धर्म को मानने वाले हैं, परंतु देश का अधिकतर जनसंख्या सुन्नी पंथ को मानने वाले हैं। Yemen का सबसे बड़ा बंदरगाह अदन है, जो एक पोर्ट ऑफ कॉल है। यह स्वेज मार्ग पर भोजन, जल, ईंधन आदि आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। इसकी राजधानी सना के निकट वादी ए दहर प्रसिद्ध ज्वालामुखी जो है शंकु है डॉट है। इसके बाद ओमन Oman है। Oman के बारे में अगर बात करें तो अरब प्रायद्वीप के दक्षिण पूर्वी भाग में अरब सागर तथा फारस के खाड़ी के तट पर स्थित Oman एक स्वतंत्र देश है। इसका कुल क्षेत्रफल लगभग तीन लाख वर्ग किलोमीटर है। इसकी सीमा पर संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, Yemen स्थित है। इसमें मुसंदाम प्रायद्वीप भी सम्मिलित है। और अगर बात करें तो मुसन जो मुसंदाम प्रायद्वीप है ये इसमें सम्मिलित है, जो हरमुज की ओर फारस के खाड़ी में स्थित है। यह पूरब में पुर्तगाल के अधीन था। 1960 में यह स्वतंत्र हुआ। Oman के अधिकांश भूमि उबड़ खाबड़, पहाड़ी और पठारी है। Oman की जो भूमि है अधिकांशतः उबड़ खाबड़ है, पहाड़ी है, पठारी है, पथरीला है, जो 2500 मीटर से अधिक ऊंची है। यहाँ का सर्वोच्च शिखर अल शाम है, जिसकी ऊंचाई 3035 मीटर है, जो अल अखदर अल अखदर पर्वत की एक चोटी है। कौन? अल शाम। यहाँ मरुस्थल जलवायु मतलब अगर बात करें तो यहाँ मरुस्थलीय या गर्म एवं शुष्क तो मरुस्थलीय यानी गर्म और शुष्क जलवायु पाई जाती है। इसके विभिन्न भागों का औसत तापमान 18 से 34 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच रहता है। देखिए घाटियों में, Oman में अगर बात करें तो Oman के घाटियों में गेहूं, जौ, ज्वार, गन्ना आदि उगाए जाते हैं। यहाँ के शुष्क क्षेत्रों में खजूर उगाया जाता है। इसके अतिरिक्त अगर बात करें तो मत्स्य उत्पादन भी यहाँ का प्रमुख व्यवसाय है। उन्नीस सौ सड़सठ से यहाँ पेट्रोलियम का उत्पादन हो रहा है। इबाल क्षेत्र में प्राकृतिक गैस के भंडार है। तेल का निर्यात Oman की आय का प्रमुख स्रोत है, जो कुल निर्यातों का 95 परसेंट है, याद रखिएगा। इसके बाद अगर बात करें तो देखिए Oman एक अरब देश है। Oman एक अरब देश है जहां की सरकारी भाषा अरबी है। यहाँ के अधिकतर लोग सुन्नी संप्रदाय के हैं। मस्कट यहाँ की राजधानी नगर है। मस्कट के निकट ही मैनापतन स्थित है। Oman ईरान से हार्मुज जल संधि के द्वारा जो है अलग होता है। तो Oman ईरान से किस जल संधि के द्वारा अलग होता है? हार्मुज संधि के द्वारा, जल संधि। इसके बाद Qatar है। Qatar के बारे में अगर बात करें तो Qatar एक संपूर्ण राजतंत्र देश है, ठीक है। आ, ये एब्सोल्यूट मोनार्की कंट्री है। यह पूर्व में ब्रिटेन के अधीन था, जो 3 सितंबर 1971 को स्वतंत्र हो गया। इसकी राजधानी जो है दोहा है। Qatar की राजधानी कहां पर है? दोहा है। यह एक संकरे प्रायद्वीप के रूप में फारस के खाड़ी के तट पर लगभग 11,000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर विस्तृत है। यह तीन ओर से जल से घिरा है और एक तरफ दक्षिण में इसकी सीमा सऊदी अरब से मिलती है। मरुस्थली देश होने के कारण यह एक वीरान प्रदेश था, किंतु पेट्रोलियम ने इसे आकर्षक बना दिया है। पेट्रोलियम इसकी अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार है। Qatar ने आधुनिक कृषि तकनीकी का विकास पर जो है प्रति हेक्टेयर कृषि उत्पादकता में वृद्धि की है। कुछ मरुभूमियों में खजूर, फल और सब्जियों की खेती की जाती है। मछली पकड़ना भी एक मुख्य व्यवसाय है। मछली का देश से निर्यात भी जो है किया जाता है। सिंचाई के अभाव में देश के केवल एक प्रतिशत भाग पर ही खेती की जाती है। मत्स्य उत्पादन यहाँ का प्रमुख व्यवसाय है। यहाँ पेट्रोलियम उत्पाद, तेल शोधन, सीमेंट, लोहा, इस्पात, रासायनिक उर्वरक उद्योग स्थापित हुए हैं जो दोहा में संकेंद्रित हैं। देश की राजधानी दोहा में आधी से अधिक जनसंख्या रहती है। अन रयान और अल वकरा अन्य दो प्रमुख नगर है। Kuwait के बारे में अगर बात करें तो Kuwait फारस के खाड़ी के उत्तरी छोर पर स्थित अरब प्रायद्वीप का एक छोटा सा देश है जो सत्रह सौ पैंसठ में स्थापित अल सबा राजवंश के द्वारा शासित रहा। उन्नीस सौ इकसठ में यह स्वतंत्र देश बना। इसका क्षेत्रफल सत्रह हजार दो सौ नवासी वर्ग किलोमीटर है। Kuwait का धरातल समतल है। सर्वोच्च भाग अल जहरा सागर तल से जो है दो सौ उनतीस मीटर ऊंचा है। यहाँ औसत तापमान तैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड रहता है, परंतु जुलाई में दिन का तापमान बावन डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। वार्षिक वर्षा 18 सेंटीमीटर से कम होता है। शीतकाल में गर्म तूफान चलते हैं जिन्हें कौस कहा जाता है। यहाँ प्राकृतिक वनस्पतियों का अभाव है। कांटेदार झाड़ियां और बबूल यहाँ की प्रमुख वनस्पतियां हैं।
Kuwait की अर्थव्यवस्था का आधार पेट्रोलियम है। यह विश्व का चौथा बड़ा पेट्रोलियम उत्पादक देश है। यहाँ का 9% जो क्षेत्र है वो कृषि योग्य है, जहाँ गेहूं, जौ और खजूर की खेती होती है तथा मत्स्य उत्पादन तथा पशुपालन अन्य व्यवसाय हैं। Kuwait की राजधानी अल Kuwait यानी Kuwait सिटी फारस के खाड़ी के क्षेत्र उत्तरी छोर की ओर जो है स्थित है। तो जो Kuwait की राजधानी अल Kuwait या Kuwait सिटी जो है ये फारस के खाड़ी के उत्तरी छोर पर स्थित है और इस देश का विश्व के खनिज तेल भंडारों में जो है वेनेजुएला, सऊदी अरब, कनाडा, ईरान और इराक के बाद छठा स्थान आता है। यहाँ विश्व का सर्वाधिक तेल संपन्न क्षेत्र बरघन पहाड़ी जो है अवस्थित है। मीना अल अहमदी Kuwait का प्रमुख तेल पतन है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगर बात करें तो नेक्स्ट है Bahrain. देखिए सऊदी अरब तथा Qatar प्रायद्वीप के बीच Bahrain छोटे छोटे या छोटे बड़े तेरह द्वीपों का समूह है जो फारस के खाड़ी में स्थित है। इन द्वीपों में Bahrain जो है सबसे बड़ा है। अन्य द्वीपों में अल मुहरक, सीता, उम नसान, अल नबी सालेह और हावर ग्रुप महत्वपूर्ण है। इसका कुल क्षेत्रफल लगभग 710 वर्ग किलोमीटर है। यह पूरब में ब्रिटेन के अधीन था जो 1971 में स्वतंत्र हुआ। इसके शासन, इसके शासक को अमीर कहा जाता है। Bahrain की अर्थव्यवस्था का आधार तेल उत्पादन है। कृषि, मुर्गी पालन, पशुपालन परंपरागत व्यवसाय है। इनके अतिरिक्त अगर बात करें तो सीमेंट, एल्यूमिनियम, पोत निर्माण, विद्युत उपकरण, रसायन मशीनरी, धातु के सामान, तेल शोधन, पेट्रो रसायन आदि उद्योग प्रचलित हैं। यहाँ की अधिकांश जनसंख्या अरब मूल की तथा अप्रवासी लोगों में प्रत्येक चौथा व्यक्ति भारतीय है। मनामा देश की राजधानी व प्रमुख नगर तथा पतन है। इसके बाद अगर बात करें तो नेक्स्ट है ईरान। तो इसका डिस्कशन हम लोग नेक्स्ट सेशन में करेंगे। अभी के इतना ही। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहिए, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।